चलिए अब आगे के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने से पहले एक बार देख लेते हैं कि हम लोगों ने अब तक क्या क्या पढ़ा था। हम लोगों ने चैप्टर calorimetry में सबसे पहले पढ़ा था, जो टॉपिक था वो था concept of heat, concept of temperature, heat versus temperature का डिफरेंस या कंपैरिजन देखा था, ठीक है। फिर हम लोगों ने देखा था calorimetry सेकेंड पार्ट में factors determine quantity of heat of a body. फिर हम लोगों ने देखा था difference between heat and temperature, फिर स्पेसिफिक हीट और heat capacity, ये दोनों पढ़े थे और इन दोनों का डिफरेंस भी देखा था। इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था specific heat capacity कुछ सब्सटेंस का देखा था, जिसमें हम लोगों ने कॉपर लिया था, वाटर लिया था और एक चाय के जो पैन था जिसमें जिसमें हम लोग चाय बनाते हैं उसमें डिफरेंट काइंड ऑफ जो मेटल थे वो यूज़ करते हुए हम लोगों ने देखा था कि specific heat capacity का क्या मीन होता है, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने caloriemeter पढ़ा था कि बेसिकली caloriemeter क्या होता है, ठीक। बस इसके बाद हम लोगों ने एग्जाम्पल देखना शुरू किए थे। हम लोगों ने एक वीडियो बनाया था जिसमें हम लोगों ने सारे एग्जाम्पल खत्म किए थे, एग्जाम्पल वन से एग्जाम्पल इलेवन तक जो बुक में दिया हुआ था। फिर हम लोगों ने exercise question one to question thirty तक कर लिया था। अब यहाँ से आज के वीडियो में हम लोग शुरू करने जा रहे हैं Multiple Choice क्वेश्चन। क्वेश्चन जो तीन है केवल, question one two three multiple choice question रहते हैं और उसके बाद करीब थर्टीन क्वेश्चन है जो NUMERICAL है, ठीक है। ये सारे हम लोग आज के वीडियो में कवर करेंगे। तो आज क्या क्या कवर करेंगे, एक तो कवर करेंगे Multiple Choice क्वेश्चन और numericals, ठीक है, जो पॉइंट नंबर फोर और फाइव है, ठीक। ये जितना मैंने अब तक आपको बताया है ये सारे वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक। अच्छा, इसके अलावा आप लोग ने अगर मेरा पुराना वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा, इनके अलावा मैं आपको क्वेश्चन शुरू होने से पहले, मतलब जब क्वेश्चन समझा देता हूँ उसके बाद मैं आप लोग को बोलता हूँ कि भैया अब तुम सॉल्व करो, बट सॉल्व करने से पहले मैं आपको कुछ हिंट देता हूँ, वो हिंट आपकी मदद करता है उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। फिर मैं थर्टी सेकंड का टाइम देता हूँ जिसमें एटलीस्ट आप एक बार ट्राई करिए। अगर आपको थर्टी सेकंड कम लगते हैं आप वीडियो पॉज करिए, लेकिन एक बार ट्राई जरूर करिए बेस्ड ऑन जो मैं हिंट आपको देता हूँ उसके बेसिस पे, ठीक है। और क्वेश्चन खत्म होने के बाद कुछ क्वेश्चंस में जहाँ पे मेरे को लगता है मैं आपको कुछ क्विक टिप भी देता हूँ, ठीक है। टिक जो क्विक टिप्स होती है ये रिपीट भी हो सकती है, बट टिप्स से आपको हेल्प मिलती है कि उस क्वेश्चन को फ्यूचर में कैसे सॉल्व करें अगर आ जाता है तो, ठीक है। तो ये रहता है। और आपको डाउनलोड करने के लिए जितना भी मैं पीपीटी दिखा रहा हूँ ये सब आपको मेरी website vision and goal dot com slash physics chapters में मिल जाएगा। आपको लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो ऑलरेडी आपको मिल भी जाएगा, जब तक आप ये वीडियो देख रहे होंगे आपको मिल भी जाएगा, ठीक है। ऊपर से दूसरी तीसरी लाइन में ही आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं Multiple Choice क्वेश्चन अपना फोर्थ पॉइंट की। और एक चीज़ आपको और बता दें, अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चंस या क्वेरीज हैं तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉल करने से पहले आप, मैं बोलूँगा कि आप एक बार व्हाट्सएप कर लीजिए। मैं व्हाट्सएप और सिग्नल मैसेंजर जो भी आजकल नया शुरू हुआ है उस पर अवेलेबल हूँ। और मेरा नंबर है, इंडिया का नंबर है plus nine one nine six one nine zero nine double four zero four. आप इस पर मैसेज करिए, अपने क्वेश्चन क्वेरीज भी भेज दीजिए। मैं रिकमेंड करूँगा आप अगर मैसेज या कमेंट व्हाट्सएप इस पर डालेंगे यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में तो सबका बेनिफिट होगा। अदरवाइज़ आप मुझको व्हाट्सएप पे भी कर सकते हैं, ये मेरा नंबर है। और जैसे मैंने पहले बताया, ये मेरे जितने भी वीडियोस हैं ये सारे फ्री हैं और ये vision and gold dot com slash physics chapters करके ये मेरा यू आर एल है। इस पे जाइएगा तो आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे और उस वीडियो के नीचे ही आपको नोट्स भी मिल जाएंगे उस वीडियो में जो मैंने यूज़ किया है, ठीक है। और जैसे आपको पता है मेरा चैनल का नाम है shailendra srivastava. आप जैसी मेरा चैनल को देखिए प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, लाइक और कमेंट भी करिएगा आपके क्वेश्चन एंड क्वेरीज हैं तो, और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा will all notification, so that जैसे ही मैं नया वीडियो डालता हूँ और आपको तुरंत मिल जाएगा। और बाय the way मैं डेली नया वीडियो डाल रहा हूँ और इनफैक्ट डेली मैं कोशिश कर रहा हूँ कि एक लाइव सेशन भी रखूँ, तो इधर कई दिनों से तो मैं लाइव सेशन भी कर रहा हूँ, लेकिन वीडियो तो मेरा डेली आ रहा है। तो आप सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा विल ऑल नोटिफिकेशन के साथ, ठीक है। और जैसे मैंने पहले बताया, आपके पास कोई भी क्वेश्चन एंड क्वेरीज है तो आप कमेंट सेक्शन में डालिए, मैं तुरंत जल्दी से जल्दी रिवर्ट करता हूँ उसका। आप मेरे कोई भी कमेंट देख लीजिए, मैंने तुरंत रिवर्ट किया है। और इसके अलावा भी आपके पास कुछ क्वेरीज हैं या आप चाहते हैं कि मैं स्पेशली आपको कुछ मेल पे रिप्लाई करूं तो आप मुझको मेल भी कर सकते हैं। मेरा ईमेल आईडी है help at vision and gold dot com.
अब हम लोग देखने जा रहे हैं Multiple Choice क्वेश्चन और उसके बाद न्यूमेरिकल्स देखेंगे। Multiple Choice type क्वेश्चन केवल तीन है और करीब थर्टीन न्यूमेरिकल्स हैं, वो पूरे भी हम लोग इसी वीडियो में देखने जा रहे हैं, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला Multiple Choice type क्वेश्चन है, the SI unit of heat capacity is. First option है जूल पर केजी, सेकंड ऑप्शन है जूल पर केल्विन, थर्ड ऑप्शन है जूल पर केजी पर केल्विन और लास्ट ऑप्शन है कैलोरी पर डिग्री सेल्सियस। इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको केवल टेन सेकेंड दूंगा, आपको याद होगा तो तुरंत बता पाएंगे और नहीं याद होगा तो याद जरूर कर लीजिएगा।
इसका सही आंसर है बी जूल पर केल्विन। आइए देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन है the SI unit of specific heat capacity is. First option है जूल पर केजी, सेकंड ऑप्शन है जूल पर केल्विन, थर्ड ऑप्शन है जूल पर केजी पर केल्विन और फोर्थ ऑप्शन है kilo calorie per KG per degree Celsius. आपको सॉल्व करने के लिए केवल मैं 10 सेकंड दे रहा हूँ, जल्दी से बताइए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। इसका आंसर है joule per KG per kelvin. Third option भी बिल्कुल सीधा है, याद करने वाला। तो क्वेश्चन है the specific heat capacity of water is. A option है 4200 joule per KG per kelvin, B option is 420 joule per gram per kelvin, C option is 0.42 joule per gram per kelvin और लास्ट ऑप्शन है 4.2 जूल पर केजी पर केल्विन। आपको सॉल्व करने के लिए केवल 10 सेकंड का टाइम दे रहा हूँ, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए। तो इसका आंसर है 4200 जूल पर केजी पर केल्विन। तो ये हमारे हो गए तीन Multiple Choice question Selina ICSE class 10 book से। अब देखते हैं हम लोग न्यूमेरिकल्स। क्वेश्चन 1 कह रहा है by imparting heat to a body its temperature rise by 15 degree Celsius, what is the corresponding rise in temperature on Kelvin scale. देखिए सिंपल सा है, इस क्वेश्चन में आपको कंफ्यूज करने का पूरा ट्राई किया गया है। वो चाह रहे हैं कि आप 15 डिग्री सेल्सियस को आप, अ, केल्विन में कन्वर्ट करने के लिए उसमें आप एडिशन कर दीजिए केल्विन स्केल का, बट यहाँ पे आपको ध्यान क्या देना है, आपको ऐड नहीं करना है, जितना हीट डिग्री सेल्सियस में रहेगा वही केल्विन स्केल में भी रहेगा, ठीक है। तो अगर मैं इसका आंसर देखता हूं तो इसका आंसर हो जाएगा as the size of degree is same on the Celsius and Kelvin scale. यही मैं आपको बता रहा हूं कि 15 डिग्री सेल्सियस ये केल्विन और सेल्सियस डिग्री दोनों में ही सेम रहेगा। So the rise in temperature है same magnitude in degree Celsius and Kelvin, इसलिए जो temperature राइज होगा वो सेम रहेगा डिग्री सेल्सियस या केल्विन में। इसीलिए therefore rise in temperature on Kelvin scale is same as degree Celsius which is 15 K, right, या 15 केल्विन। तो ये केवल कंफ्यूज करने के लिए था, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं थी, बहुत इजी क्वेश्चन था। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है, इसमें देखिए दो पार्ट हैं। फर्स्ट पार्ट कह रहा है calculate the heat capacity of a copper vessel of mass 150 gram if the specific heat capacity of copper is 410 joule per kg per Kelvin. मतलब यहाँ पे heat capacity पूछा है कॉपर वेसल का, अगर उसका mass 150 ग्राम है। ये तो हो गया पहला क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में क्या कह रहा है, how much heat energy will be required, कितनी हीट एनर्जी लगेगी to increase the temperature of the vessel. जो फर्स्ट पार्ट में वेसल था कॉपर वेसल, अगर उसकी एनर्जी, हमें कितनी एनर्जी चाहिए होगी temperature को 25 डिग्री सेल्सियस से 35 डिग्री सेल्सियस तक ले जाने में। जो मेरा कॉपर वेसल जो पार्ट ए में बताया गया है, उसी कॉपर को अगर हमें temperature बढ़ाना है 25 डिग्री सेल्सियस टू 35 डिग्री सेल्सियस तक, तो कितना हीट एनर्जी लगेगा, ये क्वेश्चन पूछा है। क्वेश्चन समझ में आया? चलिए ठीक है, इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको एक हिंट भी दे देता हूँ। इसमें देखिए आपको फर्स्ट पार्ट में आपको heat capacity is equal to mass into specific heat capacity, इसका फॉर्मूला लगेगा, और बाकी आपको निकालना पड़ेगा इसमें कि कितना एनर्जी रिक्वायर्ड है, ठीक है। और सेकेंड पार्ट में देखिए हीट एनर्जी रिक्वायर्ड का फॉर्मूला क्या होता है, heat capacity C dash into delta T, ठीक है। इसको ध्यान में रखते हुए आपको बी पार्ट सॉल्व करना पड़ेगा। मैं आपको 30 सेकंड का टाइम देता हूं, या आप चाहिए तो वीडियो पॉज भी कर सकते हैं और एक बार ट्राई जरूर करिए क्वेश्चन को।
तो देखिए सबसे पहले क्वेश्चन में क्या दिया है, heat capacity पहली चीज़ तो पूछा है और mass दिया है 150 ग्राम। specific heat capacity copper का ये भी इन्होंने बताया हुआ है जो कि है 410 जूल पर केजी पर केल्विन। और temperature देखिए हमें पता ही है 25 डिग्री से 35 डिग्री सेल्सियस तक जाना है, तो हमने डेल्टा टी निकाला। तो डेल्टा टी जैसे मैंने बताया ये हमेशा पॉजिटिव वैल्यू होती है, तो 35 माइनस 25 ये हो जाएगा हमारा 10 डिग्री सेल्सियस। और सेकेंड पार्ट में इन्होंने क्या क्या एक चीज़ और पूछी थी, हीट सॉरी एनर्जी रिक्वायर्ड। तो देखिए ये सारी चीज़ें हमें क्या दिया हुआ है और क्या पूछा है वो हमने सारा लिख दिया, ठीक है। हमें एक पूछा heat capacity पार्ट ए में और एनर्जी रिक्वायर्ड पूछा है पार्ट टू में। बस अब heat capacity का फॉर्मूला क्या होता है, mass into specific heat capacity. तो देखिए mass दिया हुआ है 150 ग्राम और specific heat capacity भी हमें दी हुई है 410 जूल पर केजी पर केल्विन, ठीक। अब बस इसको 1000 से हमने डिवाइड किया और इसको जब फर्दर सॉल्व करते हैं तो ये हमारा आ जाता है 61.5 जूल। और इसका अगर हम लोग बी पार्ट देखते हैं तो ये देखिए क्या होता है, heat energy delta theta is equal to heat capacity C dash into delta T. अब पार्ट ए से देखिए हमें heat capacity पता चली गया है 61.5 जूल और डेल्टा टी हमें पता ही है ये 10 डिग्री है, 10 डिग्री सेल्सियस था, ठीक है। तो बस इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो ये बन जाएगा 615 जूल। ये हमारा हो जाता है पार्ट बी का आंसर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा है, a piece of iron of mass 2 KG. अच्छा भाई 2 केजी का एक आयरन का टुकड़ा है, has a thermal capacity of 966 joule per kelvin. उसका thermal capacity बता दिया भाई 966 जूल पर केल्विन है। अब इन्होंने इसमें दो चीज़ें पूछी। पहला तो ये बताइए heat energy needed to warm it by 15 degree Celsius, कितना हीट एनर्जी लगेगा अगर उसे गर्म करना होगा 15 डिग्री सेल्सियस तक हमें बढ़ाना है बस, ठीक है। और सेकेंड पार्ट पूछा है इट्स specific heat capacity बताइए एसआई यूनिट में, ठीक है। बहुत ही इजी है, इसमें आपको पहले तो देखना पड़ेगा हमें क्या-क्या दिया हुआ है और क्या पूछ रहा है। और इसमें हीट एनर्जी नीडेड जो फर्स्ट पार्ट में पूछा है उसका फॉर्मूला हो जाएगा सी डैश इंटू टी।
ये चीज़ ध्यान रखिएगा, टी इज़ हमारा rise in temperature, delta T रहता है, और सी डैश क्या होता है, थर्मल heat capacity. इसको ध्यान में रखते हुए अब फर्स्ट पार्ट सॉल्व करें, सॉल्व करेंगे, और सेकेंड पार्ट में आपको specific heat capacity SI unit, मतलब ये हो जाता है C is equal to C dash by M. ठीक है, ये दो फार्मूले आपको लगेंगे इसको सॉल्व करने में। इनको ध्यान में रखते हुए आपको मैं 30 सेकंड का टाइम दे रहा हूँ, एक बार ट्राई जरूर करिएगा। आइए देखते हैं इसमें क्या-क्या दिया हुआ है। पहले तो देखिए इन्होंने दिया है mass ऑफ आयरन, आयरन का टुकड़ा एम, ये कितना है, 2 केजी का है। ठीक है भाई। Thermal heat capacity C dash ये दिया है इन्होंने 966 जूल पर डिग्री सेल्सियस। ठीक है भाई। राइज इन temperature कितना है, टी, ये है हमारा 15 डिग्री सेल्सियस। अब हीट एनर्जी नीडेड, ये जो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है ये हम लोग का होता है C dash into delta T. तो Q is equal to C dash कितना था 966 इंटू डेल्टा टी हमारा कितना है 15, या यहाँ पे हमारा जो temperature इन्होंने ब-, बताया था वो हमारा हो जाएगा 15। बस इन दोनों को आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, आंसर आ जाएगा 14490, मतलब 14,490 जूल। ये हमारा हो जाएगा फर्स्ट क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, specific heat capacity in SI unit. तो ये क्या होता है, C is equal to C dash upon M. तो C is equal to C dash क्या है हमारा, अभी हम लोग ने निकाला था, इनफैक्ट ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, सॉरी ये क्वेश्चन में दिया है कितना 966, और mass क्वेश्चन में भी वो भी दिया हुआ है जो कि है 2 के जी का। तो ये हो जाएगा 966 बाई 2, इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 483 जूल पर केजी पर डिग्री सेल्सियस। ठीक है, बहुत ही इजी क्वेश्चन था। आइए देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 4 क्या कहता है। Calculate the amount of heat energy required to raise the temperature of 100 gram of copper from 20 degree Celsius to 70 degree Celsius. ठीक है, तो एक यहाँ पे पूछा क्या है कि, आ, कितना अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी लगेगा To raise a temperature of 100 gram, एक 100 ग्राम का एक कॉपर का टुकड़ा है, उसका temperature हमें बढ़ाना है 20 डिग्री से 70 डिग्री तक, ठीक है। तो कितना एनर्जी लगेगा? और इन्होंने specific heat capacity कॉपर की दी हुई है 390 जूल पर केजी पर केल्विन, ठीक है। अब इसको सॉल्व करने के लिए Q is equal to M C delta T का आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए। और बस सोचिए, बुद्धि लगाइए। और एक चीज़ और, इसको आप ध्यान दीजिए, इन्होंने ये ग्राम में दिया हुआ है 100 ग्राम, ठीक है। तो आपको इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा किसमें, केजी में, ठीक है। ये दो चीज़ ध्यान में रखते हुए आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का ट्राई करिए। आपको मैं 30 सेकंड का टाइम देता हूँ, आप चाहें तो वीडियो पॉज भी कर सकते हैं और बस फटाफट सॉल्व करके आइए, मैं आपको फिर बताता हूँ कैसे सॉल्व करना है। चलिए देखते हैं सबसे पहले क्वेश्चन में क्या दिया है। क्वेश्चन में दिया हुआ है mass of a copper M is equal to 100 gram, ठीक। अब केजी में कन्वर्ट करने के लिए 100 अपॉन 1000 किया तो ये हो जाएगा वन बाई टेन के जी, ठीक। ये केजी में कन्वर्ट हो गया। अब आता है इन्होंने डेल्टा टी कितना दिया है, राइज इन temperature, तो 20 से 70 डिग्री सेल्सियस करना है। कभी भी 20 माइनस सेवेंटी करके नेगेटिव में डेल्टा टी मत निकाल दीजिएगा, डेल्टा टी हमेशा पॉजिटिव में होता है, इसलिए 70 minus twenty is equal to fifty degree Celsius ये लगेगा। अ, हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 50 डिग्री सेल्सियस, ठीक। अब देखिए specific heat capacity कॉपर की भी इन्होंने दी हुई है which is 390 joule per KG per kelvin. बस सब कुछ मिल गया अपने पास, सॉल्व करिए फटाक से। तो amount of heat energy required Q is equal to M C delta T, तो Q is equal to M कितना है वन बाई टेन, सी कितना है क्वेश्चन में दिया है 390, और टी मतलब डेल्टा टी कितना है 50। बस खटाखट सॉल्व करिए, 0 से 0 कट जाएगा, 39 इंटू फाइव ये हो जाएगा 1950 जूल। बस बहुत ही ईजी क्वेश्चन था, सब कुछ तो दिया था क्वेश्चन में। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 कह रहा है 1300 joule of heat energy is supplied to raise the temperature of 0.5 kg of lead from 20 degree Celsius to 40 degree Celsius. और specific heat capacity उस लीड का बताइए। तो मतलब थर्ड इन्होंने देखिए हीट एनर्जी खुद ही दिया हुआ है, ठीक है।
1300 जूल लगता है हीट एनर्जी अगर हमें temperature बढ़ाना है पॉइंट पाँच के जी लीड का 20 डिग्री सेल्सियस से 40 डिग्री सेल्सियस तक, तो specific heat capacity कितना होगा उस लीड का वो बताइए। बहुत ही बहुत ही ईजी है। आपको यहाँ पे एक फार्मूला है जो बहुत ही इजी है और बहुत ही अच्छे से याद हो जाना चाहिए, Q is equal to M C delta T। ठीक, ये आपको ध्यान में है तो आप इसको बहुत ही ईजी सॉल्व कर सकते हैं। एक बार ट्राई जरूर करिए, मैं आपको 30 सेकंड का टाइम देता हूँ। चलिए देखते हैं सबसे पहले इन्होंने क्या क्या दिया है। इन्होंने दिया है हीट एनर्जी सप्लाइड कितना है, Q is equal to thirteen hundred joule. ठीक है भाई, mass भी दिया हुआ है point five K G, mass of lead M is equal to point five K G. ठीक है भाई, ग्राम में होता तो कन्वर्ट कर देते, बट इन्होंने खुद ही के जी में दिया हुआ है। डेल्टा टी temperature 20 से 40 गया, ठीक है भाई, तो 40 minus twenty is equal to twenty degree Celsius. अब heat capacity of lead C आपको निकालना है, ठीक, तो Q is equal to M C delta T और C is equal to क्या होता है, Q upon M T। तो Q हमें दिया हुआ है 1300, M भी दिया हुआ है 0.5 और डेल्टा T भी दिया हुआ है 20। बस इसको सॉल्व किया तो ये आ जाता है हमारा 130। तो therefore specific heat capacity of lead is equal to 130 joule per kg per kelvin. तो सिंपल था, आपको Q is equal to M C delta T ये आपको वैल्यू क्वेश्चन में दिया हुआ है, और C का जो फार्मूला होता है Q upon M T होता है। बाकी सारा कुछ तो दिया ही हुआ था क्वेश्चन में, ज़्यादातर केवल फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन हैं दोस्तों। अगर आपको ये फार्मूला याद है तो बहुत ही ईजी है, कुछ भी ज़्यादा डिराइव करने का ज़रूरत नहीं है इसमें। आइए देखते हैं अगला question, question number six. Question number six क्या कह रहा है, find the time taken by a 500 watt heater to raise the temperature of 50 kg of material of specific heat capacity 960 joule per kg per Kelvin from 18 degree Celsius to 38 degree Celsius. बहुत ही इजी क्वेश्चन है। देखिए इन्होंने यहाँ पे टाइम पूछा है, क्वेश्चन में दिया है फाइंड द टाइम टेकन, यहाँ पे देखिए टाइम पूछा है, ठीक है, और किसका टाइम है, अगर 500 वॉट का हीटर है वो गर्म करता है 50 केजी का कोई एक मटेरियल है, ठीक है, तो कितना टाइम लगेगा। और यहाँ पे उन्होंने मटेरियल जो था, जो था ना उसका heat capacity, specific heat capacity बताया है कि वो 960 जूल पर केजी पर केल्विन है और इसका temperature कितना होना चाहिए, 18 डिग्री सेल्सियस से 38 डिग्री सेल्सियस तक होना चाहिए। मतलब उसको temperature बढ़ा के 38 डिग्री सेल्सियस तक ले जाना है, तो कितना टाइम लगेगा, ठीक है। और इन्होंने ये भी कहा है कि assume all the heat energy supplied by heater is given to the material, मतलब किसी भी तरीके का heat lost नहीं है, जितना भी हीट उस मटेरियल को मिलना चाहिए सीधा उतना ही जा रहा है और हीटर से या उस मटेरियल से किसी भी तरीके का कोई भी heat lost नहीं हो रहा है। अब इसको सॉल्व करने के लिए आपको पहले तो एक मान, आपके पास देखिए टी आपके पास नहीं है तो आपको पहले टी समझना पड़ेगा और बाद में आपको उसकी वैल्यू आपको एम सी डेल्टा टी के अगेंस्ट में लिख करके सॉल्व करना है। आपका फॉर्मूला वही लगने वाला है, Q equal to M C delta T, ठीक है। ये थोड़ा सा ट्रिकी है, बस एक बार आप सॉल्व करिए, थर्टी सेकेंड का टाइम देता हूँ और उसके बाद तो मैं सॉल्व करके आपको दिखाने वाला हूँ। तो देखिए सबसे पहले क्वेश्चन में क्या क्या दिया हुआ है, M is equal to fifty K G, ठीक है, rise in temperature delta T thirty eight से 18, तो मतलब 20 डिग्री सेल्सियस, ये भी हमें पता है। अब देखिए यहाँ पे हमें टाइम नहीं पता है तो लेट मान लेते हैं ये टी सेकेंड था, तो let T second be the time, ठीक। तो Q is equal to fifty into T और ये हमारे इक्वल हो जाएगा एम सी डेल्टा टी के, ठीक है। C इन्होंने दिया हुआ है 960 जूल पर के जी पर केल्विन, बस 50 T is equal to M C delta T, तो एम हमें पता ही है 50 के जी, 960 हमें specific heat capacity C भी पता है और डेल्टा टी भी पता है। तो 50 T is equal to 50 into nine sixty into twenty, ठीक है। और जब इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा T is equal to 50 into nine sixty into twenty upon fifty.
और यही आगे हो जाता है 960 सिक्सटी इंटू ट्वेंटी सेकेंड्स। ठीक, अब अगर हमें इसको मिनट्स में कन्वर्ट करना है तो 960 सिक्सटी इंटू ट्वेंटी को हम 60 से डिवाइड कर देते हैं तो ये हो जाता है हमारा 32 मिनट्स। तो देयरफॉर टाइम कितना लगेगा, 32 मिनट्स लगेगा। ठीक, ये हो जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब देखते हैं question number seven. Question number seven कह रहा है an electric heater of power 600 watt raise the temperature of 4.0 kg of a liquid from 10 degree Celsius to 15 degree Celsius in 100 second. बहुत सिंपल सा है, 600 वाट का हीटर है, वो 4 केजी का कोई तो लिक्विड है, उसका temperature 10 से 15 डिग्री सेल्सियस तक करना है तो वो 100 सेकेंड में कर देता है। ठीक है भाई, अब क्वेश्चन में यहाँ पे दो चीज़ें पूछी हैं। पहला तो आप इस heat capacity बता दीजिए उस 4 केजी लिक्विड का, और दूसरा इन्होंने specific heat capacity पूछा है। तो heat capacity और specific heat capacity पूछा है। आपको फार्मूला याद है तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली इसको सॉल्व करने में। मैं आपको बता देता हूँ, heat capacity हो जाएगा C dash is equal to Q by T और specific heat capacity C is equal to Q by M T. ये हम लोग बहुत बार कई तरीके से सॉल्व कर चुके हैं, बट ये फिर भी घुमा घुमा के क्वेश्चन देते रहते हैं, तो अच्छा है, आपको फार्मूला और क्वेश्चन को सॉल्व करने की ट्रिक्स हैं, आपको पता चल जाएंगी। चलिए ठीक है, ये दो फार्मूला लगा के सॉल्व करिए, मैं आपको थर्टी सेकेंड का टाइम देता हूँ। चलिए सबसे पहले देख लेते हैं क्वेश्चन में क्या क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन में दिया है power of electric heater P is equal to 600 watt. ठीक है भाई, टाइम भी दिया हुआ है T is equal to 100 second. ठीक है, अब हीट सप्लाइड बाय हीटर, तो energy is equal to power into time, तो ये हो जाएगा 600 इंटू हंड्रेड। ठीक है, तो Q is equal to P into T होता है, तो 600 इंटू हंड्रेड जूल, ये मेरा Q हो गया। फिर है mass ऑफ ए लिक्विड, जो mass लिक्विड था वो M भी इन्होंने दिया है फोर के जी, और डेल्टा T 15 डिग्री सेल्सियस से इन्होंने कहा था कि ये 10 से 15 डिग्री सेल्सियस तक इक्वल हंड्रेड सेकेंड में लेता है, तो डेल्टा टी हमारा हो जाएगा 15 minus ten which is 5 degree Celsius. ठीक, ये तो हो गया हमारा क्वेश्चन में क्या क्या हमें दिया हुआ था।
अब पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसका पहला पार्ट है heat capacity ऑफ लिक्विड, ये होता है C dash is equal to Q by T. Simple सी चीज़ है, सब कुछ तो दिया हुआ है इन्होंने। तो क्यू की वैल्यू हमें पता चली गई थी sixty thousand, right, six hundred into hundred, तो six thousand upon T, T कितना था, डेल्टा टी मतलब हमारा डिफरेंस इन temperature वो है फाइव, तो sixty thousand upon five which is twelve thousand joule per kelvin. और इसको हम लोग ये भी लिख सकते हैं twelve into ten to the power three joule per kelvin. Next part है specific heat capacity of liquid. तो specific heat capacity of liquid C is equal to क्या होता है, Q by mass into delta T. तो क्यू हमें पता ही है सिक्सटी थाउजेंड, mass भी हमें पता है फोर और टी भी हमें पता है फाइव। तो बस इसको हम लोग सॉल्व कर देंगे तो ये हो जाएगा three into ten to the power three joule per K G per degree Celsius. ये हमारा पार्ट बी हो जाता है। बहुत ही सिंपल था फार्मूला था। यहाँ पे बस आपको ध्यान देना होगा कि जो हीटर का जो एनर्जी था Q is equal to power into time, ठीक है, ये चीज़ आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है point five K G of lemon squash at thirty degree Celsius is placed in a refrigerator which can remove heat at an average rate of thirty joule per second. मतलब एक पॉइंट पाँच के जी का एक लेमन स्क्वैश, एक नींबू का शरबत है जिसका temperature थर्टी डिग्री सेल्सियस है, उसको जब रेफ्रिजरेटर में प्लेस किया गया तो उसमें एवरेज रेट की से जो हीट एनर्जी निकल रही है वो है thirty joule per second. Now question ने पूछा है how long will it take to cool the lemon squash to five degree Celsius, मतलब पाँच डिग्री तक लाने में कितना टाइम लगेगा, यहाँ पे टी पूछा है। और specific heat capacity C squash की, लेमन स्क्वैश की इन्होंने बताई हुई है जो कि है forty two hundred joule per K G per kelvin, ठीक। बहुत ही इजी है, इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ T is equal to M C delta T upon thirty, ये फार्मूला आपको लगेगा। ये जो एवरेज रेट है ना, मैंने वो लिखा है uh, जो heat remove per second thirty joule, तो T is equal to M C delta T upon thirty, ये फार्मूला लगेगा। और इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको फिर से थर्टी सेकेंड देता हूँ, एक बार ट्राई जरूर करिएगा।
आइए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। तो देखिए सबसे पहले निकालते हैं क्या क्या दिया हुआ है। इन्होंने दिया हुआ है mass of lemon squash is equal to M is equal to point five K G. ठीक है भाई, के जी में दिया हुआ है, ग्राम में होता तो के जी में कन्वर्ट करते हैं। फिर फॉल इन temperature हमें कहाँ से कहाँ तक देखना है, हमें देखना है थर्टी माइनस फाइव। ठीक है, थर्टी डिग्री सेल्सियस था, उसको फाइव डिग्री तक लाना है, तो ये हो जाएगा हमारा twenty five degree Celsius. Specific heat capacity इन्होंने दिया ही हुआ है forty two hundred joule per K G पर डिग्री सेल्सियस, और हीट रिमूव पर सेकेंड थर्टी जूल। ठीक है, ये भी हमें दिया हुआ है। अब बस ये मान लेते हैं कि लेट से टी सेकेंड जो टाइम था जिसमें इसका temperature फाइव डिग्री तक आएगा थर्टी डिग्री सेल्सियस से, तो T is equal to M C delta T upon thirty, जो कि हमारा हीट रिमूव्ड पर सेकेंड है, और m हमें दिया ही हुआ है इन्होंने, m कितना है पॉइंट फाइव, सी भी दिया हुआ है, सी है हमारा forty two hundred degree, sorry forty two hundred and delta T हमें दिया हुआ है twenty five degree Celsius divided by thirty. जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाता है वन सेवन फाइव जीरो सेकेंड्स। ठीक, इसको मिनट्स में कन्वर्ट करना है तो सिक्सटी से डिवाइड कर दीजिए, तो one seven five zero upon sixty ये हो जाता है ट्वेंटी नाइन पॉइंट टू मिनट्स। ठीक, बहुत ही ईजी क्वेश्चन था, थोड़ा ट्रिकी था। देखिए जो टाइम वाले क्वेश्चन होते हैं वो थोड़ा सा ट्रिकी होते हैं, और एक बार इस ट्रिक समझ आइए तो बहुत ही ईजी होते हैं, सीधा फार्मूला बेस होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर नाइन। A mass of 50 gram of a certain metal at 150 degree Celsius is immersed in 100 gram of water at 11 degree Celsius. मतलब कोई तो एक मेटल था जो 50 ग्राम का था और उसका temperature 150 डिग्री सेल्सियस था, फिर जब उसको मिला दिया जाता है 100 ग्राम ऑफ वाटर से जिसका 11 डिग्री सेल्सियस उसका temperature था, तो फाइनल temperature कितना हो जाता है 20 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, the final temperature is 20 degree Celsius. Calculate the specific heat capacity of the metal. Assume that the specific heat capacity of water is 4.2 joule per gram per Kelvin. बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, थोड़ा सा ट्रिक बस इसमें यह है कि आपको heat loss बाय मेटल निकालना है और आपको ये भी देखना है कि हीट गेन बाय वाटर क्या है। और बस अगर यहाँ पे आपको ये एजम्पशन लेना है कि कोई भी किसी भी तरीके का heat lost मेटल और वाटर के में जब कोई मिश्रण हम लोग जब मिला रहे थे, जब वो इमर्स्ड हो रहा था, तब किसी भी तरीके का और कोई heat lost नहीं होता है। और बस इन दोनों इक्वेशन को आमने सामने रख करके हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी फार्मूला तो Q is equal to M C delta T वाला ही लगता है, ठीक है। इन दोनों को, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए एक बार आप ट्राई करिए ज़रूर। क्वेश्चन नाइन बहुत ही ईजी है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है, और मैं आपको थर्टी सेकंड का टाइम देता हूँ, फिर मैं आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ इसको, ठीक है। चलिए, mass ऑफ मेटल एम कितना दिया हुआ है, फिफ्टी ग्राम, ठीक है भाई। Temperature ऑफ मेटल टी ये कितना है, वन फिफ्टी डिग्री सेल्सियस, ठीक है। Fall in temperature theta is equal to twenty degree Celsius, मतलब वन फिफ्टी डिग्री सेल्सियस से ट्वेंटी डिग्री आया तो ये हमारा फॉल इन temperature हो गया। तो डेल्टा टी हमारा कितना हुआ, fall in temperature delta T ये हो जाएगा T minus theta, which is one fifty minus twenty, that will become one thirty degree Celsius, ठीक। तो उस मेटल ने कितना heat lost किया, heat loss by metal is equal to M C delta T. तो एम हमें पता ही है फिफ्टी, सी हमें पता नहीं है, यही हमें निकालना है उस मेटल का, राइट ना। Specific heat capacity of metal हमें निकालना है, ठीक। तो ये हमें पता नहीं है, तो वहाँ पे हमने सी रहने दिया और डेल्टा टी हमें पता है, टी माइनस थीटा हमने अभी निकाला है वन, विच इज़ वन थर्टी जूल। अब इसको जो हम लोग, एक तो ये होगी हमारी क्वेश्चन नंबर वन, ठीक। अब चलिए वाटर की बात कर लेते हैं। mass ऑफ वाटर इन्होंने कितना दिया है, hundred gram, M is equal to hundred. Specific heat capacity water का ये भी हमें पता है, क्वेश्चन में दिया हुआ है, which is four point two joule per gram per kelvin. और राइज इन temperature, अभी देखिए पानी का temperature बढ़ा ना, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी, सॉरी ग्यारह से ट्वेंटी हुआ था, बट हमें डेल्टा टी निकालना है, so that is, that will become twenty minus eleven, तो ये हो जाता है नाइन डिग्री सेल्सियस। अब वाटर ने तो हीट गेन किया, राइट, तो heat gain by water is equal to M C delta T. यहाँ पे हमें एम भी पता है, सी भी पता है और डेल्टा टी भी पता है। एम इन्होंने दिया है हंड्रेड है, सी दिया है फोर पॉइंट टू और डेल्टा टी भी है नाइन। बस अब इन दोनों इक्वेशन की बेसिस पे हम लोग कह सकते हैं कि अगर कोई और heat lost नहीं हुआ है तो heat loss by metal is equal to heat gain by water. बस sixty five hundred C is equal to nine hundred into four point two, और C is equal to nine hundred into four point two upon sixty five hundred. इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा point five eight two joule per gram per kelvin. ठीक है, बहुत इजी क्वेश्चन था, केवल एक लॉजिक छोटा सा था कि जितना वाटर, वाटर ने हीट एनर्जी गेन करी है वही एनर्जी उसको मेटल से मिली थी, मतलब heat loss by metal is equal to heat gain by water, बस यही फॉर्मूला था और बहुत ही इजी क्वेश्चन था। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number ten. Question number ten कह रहा है forty five, forty five gram of water at thirty degree Celsius in a beaker is cooled when 50 gram of copper at 18 degree Celsius is added to it. मतलब 45 ग्राम का जो पानी था उसका temperature, अ, 50 डिग्री सेल्सियस है, सॉरी मैंने 30 पढ़ दिया था, ये 50 डिग्री सेल्सियस एक बीकर में ठंडा हो जाता है जब उसमें 50 gram of copper 18 degree Celsius add कर देते हैं। जब हम लोग उस कंटेंट, जब उस कंटेंट को हम लोग स्टिर करते हैं, मतलब मिलाते हैं till the final constant temperature reach, ठीक है, जब उसमें फाइनल temperature रीच नहीं करता है तब तक हम लोग इसको इसको हिलाते रहते हैं। अब ये पूछते हैं कि कैलकुलेट दिस फाइनल temperature, तो बताओ भैया फाइनल temperature कितना हुआ। और इन्होंने specific heat capacity कॉपर की दी हुई है which is point three nine joule per gram per kelvin, और वाटर का भी दिया हुआ है four point two joule per gram per kelvin. और इन्होंने कहा कि कोई आपका एजम्पशन है तो वो भी बता दीजिए। बस इसको सॉल्व करने के लिए थोड़ा सा आपको ये ध्यान देना है कि हीट लॉस बाय वाटर और हीट गेन बाय कॉपर, इन दोनों को आपको निकालना है। और जैसे मैंने पहले इक्वेशन नंबर नाइन में बताया था, इन दोनों को आमने सामने रख देना है और टी की वैल्यू जो फाइनल temperature था उसका वैल्यू आपको निकाल लेना है। बहुत ही इजी फार्मूला है, Q is equal to M C delta T को ध्यान में रखते हुए आप इसको सॉल्व करिए। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, मैं आपको थर्टी सेकंड का टाइम देता हूँ।
आइए देखते हैं कैसे इसको सॉल्व करना है। देखिए heat loss by hot water ये इज इक्वल टू होगा mass into specific heat capacity of water into fall in temperature. तो ये हो जाएगा 45 इंटू 42 अपॉन 10 और डेल्टा हो जाएगा हमारा 50 माइनस टी विच इज, हमें टी तो देखिए पता नहीं है कहाँ तक आ रहा है, वही तो हमें निकालना है, तो 50 माइनस टी निकाला। ठीक, अब हीट गेन बाय कॉपर ये कितना है, ये हो जाएगा एम सी डेल्टा टी, तो mass into C S into rise in temperature, तो 50 into point three nine specific heat capacity थी और इसका temperature हमें ये भी नहीं पता है, तो ये हो जाएगा टी माइनस एटीन। ठीक, अब हमने सिंपल सा लॉजिक जो मैं हर इसके पहले भी लगाया था, heat lost is equal to heat gain, तो ये हो जाएगा 45 into forty two upon ten into fifty minus T, ये हमारे क्वेश्चन नंबर वन से आ जाएगा और ये बराबर हो जाएगा 50 into thirty nine upon hundred T minus eighteen, ये हमारे क्वेश्चन नंबर टू से आ गया। ठीक, बस इन दोनों को हम लोग फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा nine into twenty one fifty minus T is equal to thirty nine by two T minus eighteen. Further solve करेंगे तो ये हो जाएगा eighteen into twenty one fifty minus T is equal to thirty nine T minus seven zero two और ये हो जाएगा बाद में eighteen thousand nine hundred minus three seventy eight T is equal to thirty nine T minus seven zero two. Further solve करेंगे तो ये हो जाएगा three seventy eight plus thirty nine into T is equal to eighteen thousand nine hundred plus seven zero two. इन दोनों को हम लोग ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा three seventy eight plus thirty nine which is four one seventy and इधर हम लोग one eight nine double zero plus seven zero two को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा वन नाइन सिक्स जीरो टू। बस टी की वैल्यू हमारी निकल आती है फोर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। बहुत ही ईजी क्वेश्चन था। Q is equal to M C delta T का फॉर्मूला लगाते हुए आपको ये एजम्पशन करना है कि कोई भी heat loss नहीं हुई है। ठीक, ये हो जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कह रहा है, two hundred, two hundred gram of hot water at eighty degree Celsius is added to three hundred gram of water at ten degree Celsius. ठीक है भाई, 200 ग्राम का एक गर्म पानी था 80 डिग्री सेल्सियस का, उसको हमने ऐड कर दिया 300 ग्राम पानी में जिसका temperature था 10 डिग्री सेल्सियस। अब neglecting the heat taken by container, मतलब कंटेनर ने अगर कोई भी हीट एनर्जी लिया है तो हमें उसको नेग्लेक्ट करना है और बताइए फाइनल temperature उस मिक्सचर का कितना होता है।
Specific heat capacity water की दी हुई है 4200 जूल पर केजी पर केल्विन। ये बिल्कुल सेम क्वेश्चन है पहले जो उन्होंने अभी सॉल्व किया है 10 वाला, ठीक है। इसमें देखिए क्या क्या दिया हुआ है वो ध्यान रखिए, और हमेशा देखिए ध्यान रखिए कि heat loss by hot water और heat gain by cold water, ठीक है। इन दोनों को ध्यान में रखिए, इन दोनों इक्वेशन को सामने आमने रखना है और M C delta T, delta, T का फॉर्मूला लगाते हुए आपको इसको सॉल्व करना है। बहुत इजी क्वेश्चन है, एक बार ये ट्राई जरूर करिए और मैं आपको 30 सेकंड का टाइम देता हूँ। आइए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। तो देखिए hot water is equal to M, इसकी बात करते हैं तो ये हो जाएगा 200 ग्राम, specific heat capacity C है और T यहाँ पे दिया हुआ है 80 डिग्री सेल्सियस। कोल्ड वाटर की बात करते हैं तो इसका mass M is equal to 300 gram है और इसका specific heat capacity C और T यहाँ पे temperature कितना है 10 डिग्री सेल्सियस। अब मान लीजिए कि, अ, मिक्सचर का जो temperature था वो थीटा डिग्री सेल्सियस था, तो let's theta degree Celsius be the temperature of the mixture. अब हॉट वाटर ने अपना temperature, अ, लूज किया और कोल्ड वाटर ने temperature गेन किया, ठीक। तो heat loss by hot water M C delta T, delta T is what, T minus theta, और heat gain by cold water M C, uh, delta T, delta T यहाँ पे क्या हो जाएगा, अ, थीटा माइनस टी, ठीक। Therefore heat loss is equal to M C T minus theta is equal to heat gain that is M C theta minus T. बस इन दोनों को आमने सामने रखा और सॉल्व कर लेते हैं। तो एम कितना हो जाएगा 200, सी हमें पता नहीं है, और, अ, T 80 minus theta is equal to 300 C theta minus 10, ठीक। अब इसको फर्दर सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा 280 minus theta is equal to 300 theta minus 10, और इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 2 Within bracket 80 minus theta is equal to 3 theta minus 10। Further solve करते हैं तो ये हो जाएगा, जब हम लोगों ने 2 से मल्टीप्लाई किया तो ये हो जाएगा 2 into eighty which is become 160 और 2 इंटू थीटा ये हो जाएगा 2 थीटा, और इसको भी मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा राइट हैंड साइड में 3 थीटा माइनस 30। बस थीटा एक तरफ ले लेते हैं और वैल्यूज एक तरफ ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा 160 plus 30 is equal to 3 theta plus 2 theta. Further इसको सॉल्व करेंगे तो 5 theta is equal to 190 and therefore theta is equal to 190 by 5 which is 38 degree Celsius. तो ये फाइनल temperature, कंटेनर का होगा वो, अ, कितना हो जाएगा, 38 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, यहाँ पे एक चीज़ आप ध्यान दीजिए कि दोनों तरफ जो सी की वैल्यू है वो कट जा रही है। ठीक है, क्योंकि हम लोग केवल एक ही, अ, अ, जो भी वाटर की बात करें, एक ही मटेरियल की बात कर रहे हैं। अगर अलग अलग होता तो हम लोग सी की वैल्यू लिख सकते थे, बट यहाँ पे थोड़ी स्मार्टनेस दिखाई कि दोनों तरफ सी सी लिखा हुआ था तो मेरे को पता था ये आगे जाके कट, कटना ही है, तो हम लोगों ने सी लिखा और सीधे बाद में इसको काट दिया। आप चाहिए तो इसको specific heat capacity की जो, अ, वाटर की दी हुई है 4200 जूल पर केजी पर केल्विन, वो लिख करके बाद में आगे काट भी सकते थे। ठीक है, आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12। और क्वेश्चन नंबर 12 क्या कह रहा है, a temperature of 600 gram of cold water rise by 150 degree Celsius when 300 gram of hot water at 50 degree Celsius is added to it. मतलब 600 ग्राम का एक ठंडा पानी था, वो temperature उसका बढ़ जाता है 15 डिग्री सेल्सियस से जब उसमें 300 ग्राम का एक हॉट वाटर मिला दिया जाता है और उसका temperature है 50 डिग्री सेल्सियस। अब इन्होंने पूछा है what was the initial temperature of cold water. Cold water जो था उसका पहले temperature कितना रहा होगा। बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है। इनफैक्ट लॉजिक अभी तक हमने जितने लगाए हैं ये सब मिला जुला के वही चीज़ पूछ रहे हैं घुमा घुमा के। तो इसमें सिंपल सा है, आपको फाइनल temperature एक आपको मान लेना है, ये टी डिग्री सेल्सियस है और, अ, आपको ये मान के चलना है कि heat loss by hot water is equal to heat gain by cold water, कोई किसी भी तरीके का लॉस नहीं हो रहा है बीच में हीट एनर्जी का, और बस Q is equal to M C delta T का फॉर्मूला लगाते हुए दोनों इक्वेशन को आमने सामने रखते हुए आपको इसको सॉल्व कर लेना है। बहुत ही ईजी है, आपको मैं 30 सेकंड का टाइम दे रहा हूँ इसको सॉल्व करने के लिए, एक बार ट्राई जरूर करिए।
अब देखिए सॉल्व करने के लिए देखिए सबसे पहले देखते हैं इसमें क्या क्या दिया हुआ है। तो let's say final temperature of mixture is equal to T degree Celsius, ठीक है। हमने कहा फाइनल temperature जब मिला लिया तो टी डिग्री सेल्सियस हो जाता है। अब rise in temperature of cold water equal to T minus T, यहाँ पे देखिए बड़ा टी, आ, ये वो temperature है जो, जो, जो हॉट था, और स्मॉल टी है वो जो हमारा ठंडा होने पे आया है, ठीक है। तो rise in temperature of cold water मतलब बड़े से जब ये घटा तो ये हो जाएगा हमारा 15 डिग्री सेल्सियस। तो पहले temperature ज़्यादा था और बाद में temperature कम हुआ, तो rise in temperature of cold water, cold water का temperature कितना बढ़ा, तो बड़े में से छोटे को घटाया तो T माइनस टी, सो ये हमारा है 15 डिग्री सेल्सियस, ये हमारा क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है। अब let C be the specific heat capacity of water, हमें सी पता है कि मान लीजिए specific heat capacity की, अ, वाटर की सी है, ठीक है। अब heat loss by hot water is equal to heat gain by cold water, तो heat loss by hot water क्या हो जाएगा, mass into C into fall in temperature, और हीट गेन में क्या होगा, राइज इन temperature होगा, तभी तो हीट गेन होगा ना भाई। तो mass into C into rise in temperature. अब mass कितना है, 300 क्वेश्चन में दिया हुआ है, और सी हमें, आ, पता भी है, हमने सी मान के चला है, और वैसे वाटर का हमें सी पता ही रहता है, बट हम यहाँ पे सी लिखते हैं, थोड़ी स्मार्टनेस दिखाते हैं, ठीक है। और फॉल इन temperature क्या है हमारा, 50 डिग्री सेल्सियस माइनस टी, ठीक। अब mass into C into rise in temperature यहाँ पे क्या हो जाएगा, 600, जो 600 जो हमारा कोल्ड वाटर था, तो इसका क्या है, राइज इन temperature, तो 600 into C into rise in temperature मतलब ज़्यादा से कम, तो ये हो जाएगा कैपिटल टी माइनस टी। बस इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे तो ये हो जाएगा 50 minus T is equal to 2 into 15, therefore T की वैल्यू हो जाएगी 50 माइनस 30 और ये हो जाती है twenty, 20। So but rise in temperature कितना है, T minus initial temperature of cold water. ये ध्यान दीजिएगा, देखिए राइज इन temperature हमेशा कितना था, जो, अ, ज़्यादा temperature था उसमें जब हमने, हमने इनिशियल temperature कोल्ड वाटर था उसको माइनस कर देंगे, तो ये हो जाएगा 15 is equal to 20 minus T, तो therefore T is equal to कितना हो जाएगा, 20 माइनस 15, तो ये हमारा आ जाएगा 5 degree Celsius. So the answer is initial temperature of cold water is 5 degree Celsius.
आइए देखते हैं लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13, वो कितना है? अ, वो कह रहा है 1 K G of water is containing in a 1.25 kilo watt kettle. ठीक है, एक कैटल है 1.5, अ, किलो वाट की, उसमें 1 के जी ऑफ वाटर था। Calculate the time taken for the temperature of water to rise from 25 degree Celsius to its boiling point of 100 degree Celsius. मतलब आपको टाइम पूछा है इन्होंने 25 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस तक ले जाने में, और specific heat capacity of water की दी हुई है which is 4.2 joule per gram per kelvin. ठीक, बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है। यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान देनी होगी, आ, जब कभी भी कैटल का या कोई हीटर का क्वेश्चन आता है तो उसमें हो सकता है आपको एक फार्मूला यूज़ करना पड़े, Q is equal to power into time, और एम सी, और दूसरा फार्मूला होता है Q is equal to M C delta T. इन दोनों फार्मूले को ध्यान में रखते हुए आप इसको सॉल्व करने की कोशिश करिए। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। और, अ, इसमें एक चीज़ और ध्यान रखिए कि यहाँ पे आपको, अ, जो specific heat capacity दिया हुआ है वो जूल पर केल्विन है, आपको इसको किलो जूल, अ, डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ठीक है, अ, इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको, अ, 30 सेकंड का टाइम देता हूँ, एक बार ट्राई ज़रूर करिए। चलिए सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या क्या दिया हुआ है, mass दिया है किलो के जी, अ, किलो, किलोग्राम में, ठीक है, तो mass m is equal to 1 K G, ठीक है भाई। Rise in temperature delta T कितना है, 100 माइनस 25, ठीक, डेल्टा टी निकाला which is 75 degree Celsius. Specific heat capacity है वाटर की, हमें पता ही है 4.2 जूल पर ग्राम पर केल्विन। अच्छा भाई, जब सब कुछ केजी में दे रहे हो तो ये भी तो केजी में लाना पड़ेगा ना भाई, तो ये हो जाएगा 4200 जूल पर केजी पर डिग्री सेल्सियस। और पावर ऑफ कैटल यहाँ पे किलो वाट है तो हमें इसको वाट में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो ये P is equal to 1.25 kilo watt is equal to हमें 1250 वाट, ये हमें कन्वर्ट करके मिल गया। फिर अब हमें पता है कि मान लीजिए कि time taken, let the time taken in second be T, हमें एक हमने टाइम माना है टी था, ठीक। अब energy supplied by kettle, kettle ही तो है ना जो एनर्जी सप्लाई करेगी, जो गर्म करेगी, तो Q is equal to क्या होता है, पावर इंटू टाइम। पावर हमें पता ही है कितना है वॉट में, 1250, टाइम हमें पता नहीं है, तो Q is equal to 1250 into T joule, ठीक है। अब हमें ये भी पता है Q energy is equal to M C delta T, ठीक है। तो इसको हम लोग फर्दर सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे एक तो देखिए C क्या है 4200 वो लिख दिया, mass कितना है 1 के जी 1 लिख दिया, और डेल्टा टी भी हमें पता है 75, ठीक। तो ये हो जाएगा 1250 into T is equal to four two double zero into one into seventy five. बस इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे तो टी की वैल्यू आ जाएगी 4200 into one into seventy five upon one two five zero. इन तीनों को जब हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाता है three one five triple zero upon one two five zero. इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 252 सेकेंड्स, और मिनट्स में हम लोग कन्वर्ट करते हैं तो ये हो जाएगा 4 मिनट और 12 सेकेंड। सिंपल क्वेश्चन था, इनफैक्ट इस तरह के क्वेश्चन हमने पहले भी सॉल्व किए हैं। बस यहाँ पे जो दो तीन ट्रिक हमने देखी है कि एक तो आपको सारी यूनिट्स एक ही फॉर्म में लानी है, चाहे वो heat capacity की ग्राम को केजी में लाना हो, चाहे किलो वाट को वाट में लाना हो, ठीक है। और दूसरा आपको फॉर्मूला लगेगा Q is equal to kettle का हीट एनर्जी का पावर इंटू टाइम और Q is equal to M C delta T का, ठीक है। ये थोड़ी ट्रिक्स थी जो आपको ध्यान रखनी चाहिए इसमें। चलिए भाई, ये हमारा सारे numericals भी हो गए, सारे Multiple Choice क्वेश्चंस भी हो गए, सारे बुक के एग्जाम्पल पढ़ लिए, और ये हमारा 11A पूरी तरीके से समाप्त हो गया है calorimetry का, ठीक है। अब हम लोग 11B पढ़ने जा रहे हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए और सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों। देखिए मेहनत कर रहे हैं, आप भी मेहनत कर रहे हैं, तो इसलिए सब्सक्राइब करिए तो दोनों लोग को अच्छा लगेगा। आप भी कोई वीडियो मिस नहीं करेंगे, मैं जैसी कोई वीडियो डालूंगा आपको तुरंत पता चल जाएगा, और सब्सक्राइब करेंगे तो मेरे को भी बहुत अच्छा लगता है। आप लोग जब भी सब्सक्राइब या कमेंट करते हैं बहुत ज़्यादा एनर्जी और बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Bye bye and take care.